नमस्का दोस्तों कैसे हो आप लोग आज मैं इस वीडियो में सुझू की बर्गमेंस्ट्रीट 125 E-X Model के साथ इसकी इग्सिस्टिंग बर्गमेंस्ट्रीट राइट कनेंग मौडल के टीटेल कंपैरिसन करने वाले हैं हाली मैं सुदू की कंपने ने इसकी बर्वैन स्ट्रीट का EX model लाँच करी है जो इसकी existing right connect model से लगभख 19-22,000 तक की ज़ादा महेंगी है EX model के उपर मैं पहले एक वीडियो बना चुकी हो जिसका link मैं description box में डाल दूगी आप जाते हो तो उस वा जाकर देख सकते हो तो दोस्तो existing right connect model से क्या सच में बहुत ज़ादा अंतर है EX model में क्या इतनी ज़ादा price difference सही में होनी चाहिए थी ये जानने के लिए वीडियो को अंतर देखिए मेरे चैनल में आप नए हो तो subscribe करके bell icon हिट करना मत भूलिए ताकि कोई भी latest update आपसे मिसना हो जाए सुदू की bergman street का total 3 variants है दोस्तो basic BS6 variant के साथ right connect and top variant यानी की हाली में launch हुई EX variant का बहुत सारा अंतर आप लोग को देखने को मल जाएगे इस वीडियो में हम लोग right connect model के साथ EX model को compare करने वाले हैं दोस्तो शुरू करते हैं color options से सुदू की bergman street के right connect edition अगर आप लेते हो तो इसमें आपको 5 color options मिलेंगे जिसमें से pearl mirage white, metallic matte black, medium blue, glossy grey, metallic matte body x red वहीं पी EX model में company से 3 color options आपको provide करती है जिनमें से है metallic matte platinum silver, metallic royal bronze जो की काफी popularity में है metallic matte black ये भी काफी popular है अब देखते हैं कि इसकी looks and designing में क्या-क्या changes आए है overall designing and structure में कुछ खास changes नहीं करी गई है Bluetooth version में front में जो black color की band देखने को मिलते थी EX model में वही chrome pattern में आपो देखने को मिल जाएगी फिर headlights and DRLs वगेरा same दिये गए है difference है alloy wheel की color में EX model में metallic steel color की alloy wheel देखने को मिल जाएगी वही पुराने model में black color की ये दी गई है front wheel में जो भी changes है उसके साथ EX model में floorboard and body panel brown finish में आपको देखने को मिल जाएगी वही Bluetooth model में floorboard, body panel वगेरा एकदम traditional black color की finish में आपको मिलेगी right handle के switches में थोड़ी सी change आई है पुराने Bluetooth model में सिर्फ self start and engine kill switch दिया गया है and EX में engine auto start and stop वाली switch भी आपको दी जाती है मतलब traffic में या फिर किसी कारण अगर थोड़ी दिर रुख जाते हो तो engine आपकी automatically बंद हो जाती है फिर throttle को घुमाने से automatically engine आपकी हो जाएगी start fuel save करने के लिए EX variant में यह जो feature add गया गया है वो काफी शांदार मेरे को लगती है दोनों में ही same dual tone की seat आपको मल जाती है exhaust के finishing में थोड़ा सा changes आपको देखने को मिलेंगे Bluetooth model में normal black contouring मल जाती है वही EX model में metallic border जिसमें आपको देखने को मिल जाएगी पीछे body panel के जो borders है उसमें भी आपको chrome pattern देखने को मिल जाएगी and EX model में rear wheel के उपर rubber का एक guard लगा हुआ है and जो machines and wires वगेरा है उसके उपर भी एक चोटा सा guard आपको देखने को मिल जाएगी जो Bluetooth model में नहीं था engine की अगर बात करें तो दोनों में ही 124 cc का single cylinder air cooled fuel injection technology वाली powerful engine देखने को मिल जाती है दोनों में ही kick and sell start दिये गए है EX model में 8.4 bhp का power आपको देखने को मिलता है at a speed of 6500 rpm and 10 newton meter का peak torque आपको मिल जाता है at 5500 rpm power figure अगर दोनों का देखा जाए तो EX model में power थोड़ी सी कम है बस थोड़ा सा ही कम है बाकि torque दोनों में same देखने को मिलती है engine EX model में थोड़ी से refined आपको मिल जाएंगी ACP alpha यानि की Suzuki Eco Performance Alpha Technology इसकी feel efficiency को पहले से improve कर देती है and EA SS यानि की easy auto start stop feature जिसके बारे में मैं पहले बात कर रही थी वो देने के कारण feel consumption and emission जो है इसकी वो reduce हो जाती है मतलब overall feel economy जो है वो EX model में थोड़ी से better आपको देखने को मिलती है मतलब mileage अच्छे मिलने के आशा है suspension दोनों में similar दिये गए है, front में telescoping and rear में swing, arm suspension आपको दोनों में मिल जाते है tire size में सबसे बड़ी changes आई है, जिसका demand शायद Indian market में बोखत दिनों से हो रही थी, वो है rear की wheel size Bluetooth variant पे rear में 90 by 100 की 10 inch का tubeless tire दिये गए थे, EX model में much awaited feature यानि की rear में 100 by 80 का 12 inch का tire company ने पहली बार provide करी, मतलब EX के rear model में थोड़ी से बड़े और चौड़े tire आपको देखने को मल जाती है जो गाड़ी के stability के लिए काफी अच्छी हो जाती है, front में दोनों का ही same, यानि की 90 by 90 की 12 inch की चीवलेस tire आपको मल जाएंगे braking system दोनों का same ही है, combi braking system आपको मल जाती है, front में disc and rear में drum का option आपको मल जाती है अब देख लेते हैं कि दोनों की features में कितने difference है, दोनों में ही LED headlap and DRLs देगे हैं, front में glove box देगे हैं, जिन में USB charging port आपको देखने को मल जाएंगे दोनों में ही fully digital instrument cluster दिये गए है, Bluetooth connectivity and GPS and navigation के सारे features इसमें आपको देखने को मल जाएंगे जिसमें से turn by time navigation, missed call alert, caller ID, SMS and WhatsApp alert, ETA update, speed exceeding alert, phone battery level display, odometer, clock, low fuel indicator, यह सारा features आपको दोनों में ही common देखने को मल जाएंगे यहाँ पर एक important update है, Suzuki Ride Connect app से Bergman Street Bluetooth versions में आप सिर्फ Android phone को ही connect कर सकते थे, लेकिन EX model में पहली बार iPhone को भी आप connect कर सकते हो Ride Connect app अब Android and iOS दोनों में ही available हो चुकी है, यह company का latest claim है, यानि की EX जो variant है, उसमें आप अपने Android and iOS दोनों device को ही connect कर सकते हैं दोनों में ही दो hooks 21.5 लिटर के boot space, side stand sensor 5.5 लिटर की fuel tank with 1.3 लिटर के reserve EX model में एक नई feature company ने add करी है, वो है silent start वाली feature मतलब scooter को start करते वर्ग normal Bluetooth variant में जो अवाज आती है, वो इसमें थोड़ी सी कम आपको मिल जाएगी EX model में SAP alpha technology and engine auto start stop के features add करे गए है, जो ride cunning model में नहीं था मतलब ये सारे features EX variant के fuel economy को better बनाती है, मतलब दोनों के features को अगर compare किया जाए तो 4 से 5 additional features आपको EX model में extra देखने को मिलेंगे अब आएए दोस्तों दोनों के dimensions को भी एक जलत देख लेते हैं, Suzuki Bergman Street की Bluetooth variant के length है 1880 mm, width है 715 mm, height है 1140 mm, wheelbase है 1265 mm, ground clearance है 160 mm, seat height है 780 mm, field tank है 5.5 litre की and curve weight है 110 kg मतलब dimensions में थोड़ी अंतर देखने को आपको मिल जाती है, EX model में length थोड़ी सी कम है, सिर 5 mm की difference है, width EX model में आपको कम मिल जाती है, height होड़ी दोनों में लगबग सेमी है, wheelbase भी EX model में थोड़ी सी जाधा आपको मिल जाती है, ground clearance दोनों में सेम है, field capacity भी दोनों में EX model में 1 kg आपको, heavy आपको देखने को मिल जाती है, Finally देख लेते हैं दोनों की pricing को दोस्तो finally देख लेते हैं दोनों की pricing में कितना जाधा अंतर है Bergman Street Bluetooth variant की एक showroom price Delhi में 93,000 से start होती है और on road करीब करीब 1,09,000 तक बढ़ सकती है Bergman Street EX model की एक showroom Delhi का price 1,12,000 से start होती है and on road 1,28,000 बढ़ती है मतलब 19,000 तक की price difference इस दोन नोनो model में आपको देखने को मल जाती है दोस्तों जैसे की आप देख सकते हैं कि EX model में बस तीन या चार ही updates नए मिल जाते हैं जिसमें से की ACP यानि की Suzuki Eco performance के features 12 inch का rear वाला wheel engine auto start and stop system silent starter वाली features ये सारा extra दिया गया है बस इन features के लिए price 5-6,000 तक बढ़ना चाहिए था लेकिन Suzuki company ने EX model की price काफी बढ़ा दी है दोस्तों इसके बारे में आपका क्या कहना है मुझे नीचे comment करके आप बताईए जाने से पहले दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लाइक कर देना शेर भी कर देना चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना में मत भूलना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए मस्त रहिए टेक केर एंड सेफ राइडन करिए बाइब